Hello friends, circle of education welcomes you. अपनी pgt ऑथर्स में हम इंडियन राइटर्स कवर कर चुके हैं, जिसमें हमने कमला दास, मुल्क राज आनंद और निज़िम एजिकल कर लिया है। अब जो है हम रोमांटिक राइटर्स जो है हमारे, उनकी सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं। तो अगर आपको वीडियोस अच्छी लग रही हैं, नोट्स समझ आ रहे हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और आपके जो भी सजेशंस हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। तो आज की इस वीडियो में हम william Wordsworth की बायोग्राफी बहुत ही अच्छे से डिटेल में डिस्कस करेंगे और इनके जो भी इंपॉर्टेंट वर्क हैं सारे वो सब देखेंगे। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। william Wordsworth एक बहुत ही बड़ा नाम है। अगर रोमांटिक एज की बात करें तो रोमांटिक एज को डोमिनेट करने वाले william Wordsworth हैं और रोमांटिक एज को एज ऑफ वर्ड्सवर्थ के नाम से भी जाना जाता है। इनके ड्यूरेशन की बात करें अगर तो 1770 से 1850 तक इनका ड्यूरेशन रहा है। इनके बर्थ की बात करें तो अप्रैल 7 1770 कोकरमाउथ में इनका जन्म हुआ था। कम्बरलैंड इंग्लैंड में एक जगह थी, वहाँ पे लेक डिस्ट्रिक्ट के नाम से भी उसको जाना जाता है। कई बार क्वेश्चन जो है वो बर्थ प्लेस पे अक्सर बन जाते हैं, इसलिए इसको डिटेल में मैंने थोड़ा लिखा है, आप लोग देख लेना, अच्छे से याद कर लेना। क्योंकि लेक डिस्ट्रिक्ट में इनका बर्थ होता है और ये रहते भी लेक डिस्ट्रिक्ट में है, तो इसीलिए इनको लेक पोइट भी बोला जाता है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बना है लेक पोइट के ऊपर। इनके डेथ की बात करें अगर तो अप्रैल 23 1850 में इनकी डेथ हुई थी at the age of 80। और जो डेथ का रीज़न था, जो कारण था, वो प्लूरिसी था। कई बार ये रीज़न पूछा जाता है तो आपको ये भी याद रखना है। And he was buried at Saint Oswald's Church Grasmere. ठीक है, आपको ये पूरा डिटेल अच्छे से याद रखना है, क्वेश्चंस बन जाते हैं इन पे से अक्सर। पेरेंट्स की बात करें अगर तो इनके फादर का नाम जॉन वर्ड्सवर्थ था और ये अटॉर्नी एट लॉ थे, जिनकी डेथ हो गई थी 1783 में ही। और मदर की बात करें अगर तो उनका नाम एन कुकसन था या फिर एन वर्ड्सवर्थ भी कह सकते हैं। इनकी डेथ हुई थी 1778 में। इनके पेरेंट्स का जिक्र यहाँ पे डेथ की ईयर का जिक्र इसलिए किया गया है क्योंकि ये वर्ड्सवर्थ जो है वो बहुत छोटे होते हैं तभी इनके पेरेंट्स की डेथ हो जाती है। इनकी पर्सनल लाइफ की बात करें अगर तो इनका लव अफेयर बहुत शॉर्ट टाइम के लिए रहा था मैरी के साथ। फिर 1791 में ये, अ, फर्स्ट टाइम फ्रांस विजिट करते हैं और वहाँ पे इनको प्यार हो जाता है एक फ्रेंच विमेंस के साथ जिसका नाम होता है एनेट वेलन। कई बारी क्वेश्चन एनेट वेलन पे बना है तो आपको ये याद रखना है। और साथ में इनकी फिर एक डॉटर होती है एनेट वेलन के साथ जिसका नाम कैरोलिन रखा जाता है। फिर होता क्या है कि फ्रेंच में रिवोल्यूशन वगैरह स्टार्ट हो जाता है, ब्लड शेड होने लगता है, तो वर्ड्सवर्थ को वापस आना पड़ता है। तो जब ये इंग्लैंड, अ, वापस आते हैं तो ये शादी कर लेते हैं मैरी हचिनसन से। तो इनके जो वाइफ है उनका नाम मैरी हचिनसन है। 1802 में ये शादी करते हैं इनसे, जो कि स्कूल फेलो होती है इनकी। इनके एजुकेशन की बात करें अगर तो स्कूलिंग इनकी हुई थी हॉकशेड स्कूल में।
फिर 1787 में ये कॉलेज में एडमिशन लेते हैं, सेंट जॉन कॉलेज कैम्ब्रिज में होता है। और 1791 में इनकी जो है ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाती है और इनको बैचलर्स की डिग्री मिल जाती है। आइए अब थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करते हैं फैक्ट्स और इनकी बायोग्राफी को। तो william Wordsworth total five siblings होते हैं, इनके मदर फादर के टोटल फाइव चिल्ड्रन होते हैं, जिनमें बाकियों का नाम Richard, Dorothy, John and Christopher है। यहाँ पे सिबलिंग्स का जिक्र इसलिए भी किया जा रहा है क्योंकि कई बार क्वेश्चन जो है इनकी सिस्टर पे, डोरोथी पे अक्सर बनता है, क्योंकि डोरोथी इनके बहुत ज़्यादा क्लोज रहती हैं। और एक जो इनके ब्रदर होते हैं उनकी डेथ शिपरेक के कारण हो जाती है, तो कई बार इस पर भी क्वेश्चन बन जाता है, इसलिए सिबलिंग्स के नाम यहाँ पे मैंने डिस्कस किया है। तो चलिए अब क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में चीज़ों को समझते हैं। 1770 में इनका बर्थ हुआ, 1778 में इनकी मदर की डेथ हो गई, जिनका नाम एन कुकसन था। 1779 में इनको स्कूल में भेजा जाता है जो कि हॉक्सहेड में होता है। 1787 में ये कॉलेज में एडमिशन ले लेते हैं कैम्ब्रिज के सेंट जॉन कॉलेज में, और वहीं पे ये पहली बार अपना कोई एक वर्क पब्लिश करते हैं, अपना पीस ऑफ राइटिंग पब्लिश करते हैं, एक सोनेट होता है यूरोपियन मैगजीन में। ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। 1791 में इनको अपनी बैचलर्स की डिग्री मिल जाती है और एक ये वॉकिंग टूर पे, मतलब बहुत ही शॉर्ट टाइम के लिए एक बारी 1790 में भी फ्रांस के टूर पे ये जाते हैं। फिर जब इनको इनकी बैचलर की डिग्री मिल जाती है, बीए की डिग्री मिल जाती है 1791 में, तो ये दोबारा जो है फ्रांस विजिट करते हैं और सेकेंड विजिट में ये एनेट वेलिन के साथ जो है वो प्यार में पड़ जाते हैं और साथ में इनकी एक डॉटर होती है जिसका नाम ये लोग कैरोलिन रखते हैं। लेकिन वहाँ के जो सर्कमस्टेंसेज होते हैं वो अलाउ नहीं करते उनको वहाँ रुकने के लिए, ब्लड शेड होने लगता है, रिवोल्यूशन देखने को मिलता है वहाँ पे, तो इनको वापस आना पड़ता है। 1793 में इनकी फर्स्ट पोएट्री कलेक्शन जो है वो पब्लिश होती है, एन इवनिंग वॉक और डिस्क्रिप्टिव स्केचेस। और बात करें अगर 1793 की ही, तो जिनका फर्स्ट टाइम विजिट होता है ना टिंटन एबे का, वो 1793 ही रहता है। हालांकि टोटल ये टिंटन एबे तीन बार जाते हैं। पहली बार ये 1793 में जाते हैं, सेकंड टूर पे ये जाते हैं 1798 में आफ्टर फाइव ईयर्स, और थर्ड टाइम ये जाते हैं after nine years before his death, तो वो होता है 1841। तो जब ये टिंटन एबे पोएम लिखते हैं ना, तो वो सेकंड विजिट पे लिखते हैं, ये आपको याद रखना है। 1795 में ये डॉर्सेट में एक घर लेते हैं इंग्लैंड में, और ये अपनी सिस्टर डोरोथी के साथ मूव कर जाते हैं। और सेम ईयर में इनकी मुलाकात होती है कॉलरिज से 1795 में। 1795 से 97 के दौरान इनका एक प्ले आता है द बॉर्डर्स, जो कि इनका ओनली प्ले है। ये एक वर्स ट्रेजेडी है और ये बेस्ड है King Henry third of England के ऊपर। फिर 1797 में ही वर्ड्सवर्थ जो है वो एक नई जगह पे शिफ्ट हो जाते हैं, एल्फॉक्सटन हाउस करके होता है सॉमसेट में, अपनी सिस्टर डोरोथी के साथ। फिर इसी ईयर में वर्ड्सवर्थ पोएम कंपोज करते हैं पीटर बेल, जो कि रिप्लाई होता है कॉलरिज की पोएम द एशियंट मैरियर के नाम से। फिर इनका मोस्ट इम्पोर्टेंट वर्क जो है वो पब्लिश होता है 1798 में, जिस, जिसका होता है नाम लिरिकल बैलेड्स। लिरिकल बैलेड जो है वो 1798 में पब्लिश होता है और इसी के पब्लिकेशन के साथ माना जाता है कि रोमांटिक एज जो है वो स्टार्ट हो गया है। लिरिकल बैलेड जो है वो एक नई ऊंचाई देता है वर्ड्सवर्थ और कॉलरिज के करियर को। तो लिरिकल बैलेड है क्या? ये एक कोलैबोरेटिव वर्क है जिसके अंदर वर्ड्सवर्थ और कॉलरिज ने मिलकर काम किया था, जिसमें 23 पोएम्स पब्लिश हुई थी। 19 जो है वो वर्ड्सवर्थ ने लिखी थी और 4 पोएम्स जो है वो कॉलरिज ने लिखी थी। लिरिकल बैलेड को हम आगे अच्छे से बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे। फिर सेवनटीन सेवेंटी नाइन में वर्ड्सवर्थ और उसकी सिस्टर जो होती है वो मूव कर जाते हैं लेक डिस्ट्रिक्ट में और डव कॉटेज में ये लोग सेटल हो जाते हैं, जो कि ग्रासमेर विलेज में होता है। तो 1799 में ये शिफ्ट हो जाते हैं डव कॉटेज में और 1800 में सेकंड एडिशन आता है लिरिकल बैलेड का। तो टोटल चार एडिशन आते हैं लिरिकल बैलेड के जो हमको याद रखने हैं। फर्स्ट तो 1798 में आया, ये हम सबको याद है। सेकंड आता है आफ्टर टू ईयर जो कि है 1800 सेकंड एडिशन आता है और इसमें नया ये होता है कि इसमें प्रीफेस जो है वो ऐड हो जाता है। थर्ड एडिशन आता है फिर से दो साल बाद जो कि 1802 है। इस लिरिकल बैलेड में अपेंडिक्स जो है वो ऐड हो जाता है, पोएटिक डिक्शन ऐड हो जाता है टाइटल से। और इसी साल ये ट्रैवल करते हैं फ्रेंड्स अपनी सिस्टर डोरोथी के साथ और वहाँ पे ये अपनी डॉटर के साथ मिलते हैं और मिलने के बाद ये कुछ अरेंजमेंट्स करते हैं एनेट वेलन के लिए और अपने डॉटर के लिए और वापस इंग्लैंड आ जाते हैं और फिर शादी करते हैं मैरी हचिनसन से, जो कि इनकी वाइफ होती हैं, जो इनकी स्कूल फेलो भी हुआ करती हैं। Eighteen zero through sorry eighteen zero three में इनका फर्स्ट टूर होता है स्कॉटलैंड में, जहाँ पे ये सर वॉल्टर स्कॉट से मिलते हैं। और 1805 में फोर्थ एडिशन आता है लिरिकल बैलेड का। और सेम ईयर में ये अपनी पोयम, अपना जो वर्क है वो फिनिश करते हैं, जिसका नाम ये टाइटल खुद देते हैं पोयम टू कॉलरिज, लेकिन इसको पब्लिश नहीं करते क्योंकि इससे पहले ये द रिक्लूज पब्लिश करना चाहते हैं, उसको कंप्लीट करना चाहते हैं, जो कि एक प्रोलोग होगा पोयम टू कॉलरिज के लिए, तो इसलिए इसको ये इस वक्त पब्लिश नहीं करते हैं। हालांकि ये हमको बाद में पता चलेगा कि पोयम टू कॉलरिज को ही इनकी वाइफ जो होती है Mary Hutchinson after Coleridge after Wordsworth death prelude के नाम से पब्लिश करवाती हैं। 1808 में फिर से वर्ड्सवर्थ जो है वो शिफ्ट कर जाते हैं डव कॉटेज से एलन बैंक ग्रा, ग्रासमेयर में। 1830 में इनको अपॉइंट किया जाता है डिस्ट्रीब्यूटर ऑफ स्टैम्प्स में। ये एक सिविल पोजीशन होती है और ये शिफ्ट हो जाते हैं रेडल माउंट में। और इसके बाद ये जो है वो अपना जब जब तक की लाइफ होती है वो यहीं पे स्पेंड करते हैं रेडल माउंट में। ये हमको याद रखना है कि इनका लास्ट जो प्लेस है वो है रेडल माउंट। 1814 में इनका सेकंड टूर होता है स्कॉटलैंड का और फिर ये पब्लिश करते हैं the excursion as the second part of the three part work Recluse, but पहला और थर्ड पार्ट कभी भी कंप्लीट नहीं होता है।
1850 में इनकी पोएम्स टू वॉल्यूम टाइटल होता है, फर्स्ट एडिशन पब्लिश होता है। 1819 में इनका पीटर बेल जो है वो पब्लिश होता है। कंपोज तो इन्होंने 1798 में ही किया था रिप्लाई में, कॉलरिज की एंशिएंट मैरिनर की जो पोएम थी उसके रिप्लाई में, लेकिन पब्लिश ये सेवन, अ, 1819 में करते हैं। और साथ ही इसी ईयर में इनकी द वैगनर जो है वो पब्लिश होती है, जो कि कंपोज हुई थी 1805 में ही। 1820 में इनकी एक फेमस सोनेट की सीरीज़ आई थी। अगर इनके सोनेट की बात करें तो उन्होंने लगभग 523 सोनेट्स लिखे हैं और इनकी जो सीरीज़ आई थी उसका नाम था द रिवर डडन। 1829 में इनका फर्स्ट टूर होता है आयरलैंड में। 1838 में sonnet, the sonnet of William Wordsworth एक कलेक्टेड, अ, वॉल्यूम में पब्लिश होता है। 1839 में इनको एक ऑनरी डिग्री मिलती है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से और 1843 में ये पोएट लॉरेट जो है वो बन जाते हैं, अपॉइंट किए जाते हैं। पोएट लॉरेट क्या होता है मैं बता देती हूँ। जैसे हमारे इंडिया में ऐसा नहीं है, बट एक राजकवि, राष्ट्रीय कवि होता है ना, तो ऐसा ही इंग्लैंड में होता था, तो वहाँ पे पोएट लॉरेट बना दिए जाते थे। तो हमको ये सीरीज़ याद रखनी है कि william Wordsworth के पहले जो थे पोएट लॉरेट वो स-, रॉबर्ट साउदे थे, फिर उनकी डेथ के बाद william Wordsworth जो है वो पोएट लॉरेट बनते हैं और william Wordsworth की डेथ के बाद जो कि 1850 में होती है टेनिसन बनते हैं। क्योंकि कई बार क्वेश्चन एग्जाम्स में जो पूछे जाते हैं तो वो आगे और पीछे के राइटर्स भी पूछ लिए जाते हैं, तो हमको ये याद रखना है। 1850 में 23 अप्रैल को रेडल माउंट में इनकी डेथ हो जाती है william Wordsworth की, डाइड ऑफ प्लूरिसी, बीमारी हो जाती है इनको, और इनको बरी किया जाता है सेंट ऑसवाल्ड चर्च में, ग्रासमेयर में जो चर्च होता है। तो इनकी डेथ के बाद जो इनकी वाइफ होती है मैरी हचिनसन, वो इनका जो ऑटोबायोग्राफिकल वर्क है पोएम टू कॉलरिज उसको पब्लिश करवाती है द प्रिल्यूड के नाम से। हालांकि ये कंप्लीट तो 1805 में ही हो चुका होता है, बट इसको पब्लिश नहीं करवा रहे होते हैं वर्ड्सवर्थ, तो ये जो है मैरी हचिनसन करवाती है और इसको जो है इनका मास्टरपीस कंसीडर किया जाता है, मैग्नम ऑपस बोला जाता है इसको। कई बार क्वेश्चन बनता है इनका मास्टरपीस क्या है, ऑटोबायोग्राफिकल वर्क कौन सा है, तो वो आएगा आपका प्रिल्यूड, जो कि स्टार्ट हुआ था 1799 में लिखना, कंप्लीट हो गया था 1805 में और पब्लिश हुआ था 1850 में। तीनों ही डेट हमको याद रखनी है। राइटर के ऊपर अगर इन्फ्लुएंस की बात करें तो जो वर्ड्सवर्थ थे बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे गॉडविन से, और जो गॉडविन का वर्क था पॉलिटिकल जस्टिस उससे। लेक पोएट का मैंने जिक्र किया था, तो लेक पोएट पे क्वेश्चन कई बार बनता है कि कौन है, कौन जो है वो लेक पोएट की कैटेगरी में आते हैं, तो इसमें वर्ड्सवर्थ, कॉलरिज और साउदे तीनों का ही आएगा। फोर्थ ऑप्शन अगर इनसे अलग कुछ है तो आपको उस पर ही टिक करना है कि वो लेक पोइट नहीं है, ये तीनों हैं। और अगर इनके बेस्ट पोइटिक करियर की बात करें वर्ड्सवर्थ की, तो 1798 से 1919 में माना जाता है कि इस दौरान इन्होंने अपने करियर में, पोइटिक करियर में बेस्ट पोएम्स लिखी हैं, कंपोज।